दोस्तों येक्ट में आज हम बात करेंगे होक की होक क्यों जरूरी है और होक को समझने के लिए हम पहले एक स्विचेशन क्रेट करेंगे और फिर हम लोग देखेंगे कि होक हमारी इस स्विचेशन में किस तरीके की हैल कर सकता है मतलब होक से हम लोग इस स्विचेशन को किस त तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, कि एक यहां पर यह टर्मिनल open रोपन करते हैं, और एक नया प्रोजेक्ट बनाते हैं, जो की हमारा हुक को konfig करने के लिए होगा, तो हम लोग यहां पर जाते हैं, और यहां पर हमको जो project konfig करने का command है, वो मिल जाएगा, तो मैं गाइड पे चला जाता हूँ और यहाँ पर हमको यह कमार्ड यहाँ से हम लोग कर लेते हैं copy ठीक है जी इसको मैं यहाँ ले लेता हूँ और इसको यहाँ ले लेता हूँ ठीक है इसको कुछ इस तरीके का कर देते हम लोग ऐसे और इसको ऐसे कर देते हैं ठिक है यहां से इसको कॉपी करूँगा बस यही कॉपी करना है मुझे तो इसको बंद भी कर सकता हूं क्योंकि इसका काम हो गया यहाँ पर देखे आप example के अंदर में गया और यह वाला command में ने run किया जिसे ही मैं run करके enter करूँगा system मुझसे पूछेगा कि कौन सा मेरे को मतलब system मेरे को पूछेगा template तो मेरे को यहाँ पर react select करना है project का नाम मुझे देना है और project का नाम देने के बाद में मुझे तो project का नाम में दे रहा हूँ यहाँ पर counter क्योंकि हम लोगे hook को सबजने वाले हैं और counter काउंटर के बाद यहाँ में react select करूँगा और यहाँ पर में javascript select करूँगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पर counter नाम का folder बनिया है लेकिन अभी काम पूरा हुआ नहीं है हमको cd करके counter के अंदर जाना है तो मैं लिखता हूँ cd और यहाँ counter के अंदर गया और यहाँ पर मैं लिखूँगा npm install नpm install मैंने लिखा और npm install लिखने के बाद में मुझे npm run देव करना है तो यह application जो है वो run हो जाएगी थोड़ा सा time लेगा in between हम क्या करते है कि यहाँ पर हमारे पास में एक फोल्डर था जो हमने last video में use किया था यह वाला यह settings जो है इसको copy कर लेते हैं हम लोग ठीक है यह पूरा folder ही copy कर लेते हैं even तो यहाँ से मैं copy करता हूँ इसको और जो नया folder बना है इसके अंदल जाके इसको मैं copy कर लेता हूँ तो यह copy हो गया यहाँ पर तो इससे क्या है कि हमको code formatting में मदद मिल जाएगी क्योंकि हम कर देव हम लोग यहाँ पर कर देंगे तो npm रंडेव करेंगे यह project पूरा config हो जाएगा उसके बाद में npm-run देव हम करते हैं तो यह config है अब यहाँ पर मैं लिखता हूं npm फिल लिखता कूं run और फिल लिखता हू sms केंड यहां मुझे लिखना बहा तो मैं लिखता हूं npm RunDev ठीक है? ये npm RunDev लिखा तो project जो है वो यहाँ पर run हो जाएगा ठीक है? project run हो जाएगा इतना तो यहाँ पर आप देखोगे तो project run हो जाएगा यहाँ पर एक url आएगा जिसमेan project चलेगा और वो project वो, जो है, वो run हो जाएगा ठीक है जी तो मैं यहाँ control की प्रेस करके इस link को open कर लेता हूँ तो आप देखोगे यह link यहाँ पर open हो रही और यह जो project है वो यहाँ पर हमको open होते दिख जाएगा देखें यहाँ पर है और अब यहाँ पर एक मज़े की बात इस counter को मैं click कर रहा हूँ ना तो इसकी value भी यहाँ पर बढ़ रही है देखें मैं counter click करता रहता हूँ तो इसकी value जो है वो बढ़ रही है यहाँ ठीक है counter के click पर value बढ़ रही है तो हम लोग इस code को समझते हैं क्योंकि यह तो default code है जो की width ने हमको बना के दिया है तो अब हमको पता है कि project को हमको कैसे देखना है तो हमको जाना है पहले src में तो मैं src में चलता हूँ src में जाने के बाद मैं app.jsx में चले जाते हैं तो यह पूरा code है ठीक है अब यहाँ पर देखें एक hook use हुआ है use state अभी हम बात कर रहे हैं कि hook की क्या जरुवत हमको पड़ी ठीक है तो मैं क्या करता हूँ hook को समझने के लिए पहले तो यह सब चीज़े हटाता हूँ इसमें से मेरे को इसकी कोई जरुवत नहीं मतलब मेरी जो application वो कुछ ऐसी है राइट तो मैं सिर्फ यह counter रखूँगा और यह सब कुछ हटा देता हूँ यहांसे ठीक है तो चलिए जी इसको यहां से remove कर देते हैं यहां पर मैं h1 के अंदर देता हूँ counter क्योंकि मेरे को hook समझना है तो मैं counter use कर लेता हूँ counter की spelling ठीक है यह counter हो गया है यहां पर आप देखोगे तो output कुछ ऐसा आ गया है यहां पर अब क्या करना बटन तो मेरे कुछ चाहिए है paragraph मैं simple यहां पर counter की value display कर देते हैं हम लोग या counties तो display होई रहा है already तो यह display हो रहा है अब यहां पर हम लोग क्या करते हैं class name में जाके इसको भी यहां से हम लोग remove कर देते हैं code को save करते हैं code को मैंने save किया यहां पर आप देखो के code save हुआ है और इसको हटाते हैं यहां जाते हैं इसको फ़ड़ा सा proper format कर देते हैं तो बहुत ही simple code अब यह हो गया यहां से यह space आ रहा है इसको भी हटा देते हैं और यह default code है जो कि हमको यहाँ पर दिया गया है इसको मैं zoom पर करके देखूंगा तो कुछ इस तरीके से मेरे को यहाँ पर दिखाई देगा counter अभी click करता जाओंगा तो यह जो value है वो बढ़ जाएगी ठीक है अभी मैं इसको remove करूँगा तो यह refresh करूँगा तो यह value यहाँ पर remove हो गई अब मान लो कि यहाँ पर मान लो एक paragraph और होता ठीक है यह एक ऐसा paragraph मान लेते हैं हम लोग और same चीज counter is करके यहाँ पर counter की value में show कर देता simple तो देखें दो-दो counter है भी यहाँ क्लिक कर रहा हूँ एक जगा लेकिन दोनों जगा value बढ़ रहा है यह situation ऐसी भी हो सकती थी कि 10 counter value हो सकती थी यहाँ पर तो अगर 10 counter value होती तो 10 जगा यह value improve होती इसा हो सकता था ना कि 10 10 जगा हमको इस counter की value use करना पड़ा है ऐसा scenario बन सकता प्रोजेक्ट में अब देखिए यह तो default है इसमें हमने कुछ नहीं किया और यह use state एक hook है है ना और यह default code हमको हमने generate किया महाँ पर यह हमको use किया है तो अभी हम लोग क्या करते हैं इसको comment कर देते code ठीक है और यहाँ पर मैं एक normal count बनाते चली counter ने count बनाते और इसकी value default value मैंने दे दी 5 simple अभी तो आएगी error project में या मैंने इसको value दिया तो देखे value 5 अभी कोई value यहाँ बढ़ नी रही है ठीक है जी यहाँ on click है तो on click पे यह एक function है ठीक है तो on click पे मैं क्या करता हूँ set count वाला जो function है जिसे set count यह लिखा था on click पे तो इन्होंने यहाँ एक arrow function बना दिया तो हम लोग क्या करते हैं कि यह वाला जो code है इसको मैं comment कर देता हूँ यहाँ पे ठीक है यह जो code यहाँ पे लिखा है ना arrow function जो लिखा है यहाँ पे set count को call किया है और set count function में जाके इन्होंने यहाँ पे इस value को आगे वड़ाया है तो हम क्या करते हैं यहाँ पे लेता हूं जिसे मैंने बनाया add value ठीक है यह मैं एक arrow function इंग बनाता हूं add value मैंने एक arrow function बनाया और arrow function का जो syntax होता है वो मैंने हैं use किया यह मैंने बना दिया arrow function simple और इस arrow function में मैंने क्या किया कि count is equal to यह जो count उपर use किया है count is equal to count plus one ठीक है यह count plus one ठीक है और count plus one मैंने यहां लिख दिया अब चुकि count जो value है वो तो यहां पर update हो रही तो यहां पर क्या करता हूं मैं कि इस function को call करता हूं यह default हटा दिया मैंने जो जो मुझे default दिया गया था react की तरफ से width की तरफ से जो दिया गया था वो मैंने हटा दिया simple तो अभी count की जो value मैंने initialize की थी वो आप देख रहें count की value 5 से initialize मैंने की थी तो अभी देखे पहले value वर्ड रही थी अगर आपने demo पर ध्यान दिया हो तो पहले click कर रहे थे तो value वर्ड रही लेकिन आप click कर रहे हैं तो value वर्ड नहीं अब एक काम और करते हैं चलिए अब एक काम क्या करते हैं यहां पर console log करते हैं तो console.log में जाता हूँ यहां पर count की value को हम लोग display कर लेते हैं ठीक है बटन के click पे function तो चलेगा और function चलेगा तो count की value हमको दिखेगी console पर तो मैं क्या करता हूँ यहां पर जाता हूँ inspect element में जाता हूँ और inspect element में जाने की बाद में console पे जाते हैं अब देखें यहां जिसे ही मैंने click किया तो देखे 6 हो गया यहां 7 हो गया 8 हो गया है ना 9 हो गया 10 हो गया 11 हो गया 12 हो गया देखे value वड़ती जा रही लेकिन यहां value stable है तो अब आपको hook की impotence सबज में ही होग यहां पर control-z करता हूँ control-z करता हूँ देखे यहां पर मैंने बापस से code जिससे था बैसे कर दिया और यह जो comment है इसको मैंने हटा दिया है ठीक है और यहां पर let counter 5 6 तो count दो बार आ गया तो इसको comment करना पड़ेगा हमको ठीक है तो यह अब आप देखे react जो है वो पुरान तुरंत update हो रही है UI पे लेकिन हम लोगोंने hook use नहीं किया था normal value हमने use किया था तो क्या हो रहा था variable की value तो वर्ड रही थी लेकिन यहां पर update नहीं हो रही थी UI component में अब इस hook का advantage क्या है देखे hook का advantage यहां पर यह है कि आपने एक बार यह value set कर दी count की तो आप जहां चाहों महाँ पर इस count को सिर्फ print कर रहा है value automatic print हो रही है और यह कौन कर रहा है यह काम यह काम use state hook कर रहा है अभी हम लोग use state के बारे में पूरा detail में देखेंगे और use state को किस तरीके से use करना है वो भी देखेंगे और इसके और भी example हम लोग करेंगे पर यह है कि देखे अब एक ची इस component की value लेगने हो पड़ती कैसे document.query selector और यहाँ पर id पास करने पड़ती यह हमको लिखना पड़ता document.get element by id और id पास करने पड़ती और उसके बाद में उसकी value को हमको update करना पड़ता तो यह तो अभी दो component थे आपके project में मान लीजे 50 component है तो आपको 50 जगा update करना problem को solve करने के लिए यहाँ पर use state हुकाया है और use state की help से हम लोग सिर्फ यहाँ पर update करेंगे और react बाकी का सारा काम react अपने आप कर देगी और जहाँ जाँ भी हम लोग इस variable को या इस function को इस variable को जहाँ जाँ भी हम use करेंगे महाँ पर value automatic update हो जाएगी ठीक है अब इस समझते जाँ की use state को किस तरीके से use करना है तो देखें यह name import है तो सबसे पहdog को यहाँ पर लिखना है import use state from react आपको यह line लिखनी है सबसे पहले तभी आप use state का use कर पाएगे उसके बाद में आपको यहाँ पर यह declare करना है है यह function का नाम कुछ भी हो सकता है यहाँ पर इन्होंने स लिखा है आप जो नेम चाहो वह यहां पर आप दे सकते हो इस function का नाम आप कुछ भी दे सकते हूं जैसे मैं add value देना चाहूं तो ad value भी में दे सकता हूं तो जिसे मैं add value देता हूं ठीक है मैं यहां पर add value जो है और cannot tree declare तो जो add value function यहां हो गया है यहां पर हम लोगों ने add value function का जो name है वो दे दिया है तो हम लोग यहां पर अभी मैं क्या करता अगर add value name देता तो मुझे यहां से direct add value को call करना होता है ठीक है तो हम लोग यहां पर देखे इसने तो set count किया था अगर मैं add value करना चाहूं तो मैं इस function का नाम यहां पर change कर सकता हूं तो मैंने यहां पर add value कर दिया अब आप देखोगे इस code को run करके तो यहां पर counter की value जो है वो दोनु जगा बढ़ती हुई हमको दिखाई दे रही तो एक बार हम पूरा system फिर से समझते हैं कि किस तरीके से use state hook को use किया जाता है ठीक है तो आप क्या की easy है अगर आपको use state का use करना है तो आप सबसे पहले import लिखेंगे फिर यहां पर आपको use state लिखना है जिसे की मैंने बताया ये एक name import function है है ना और उसके बाद में from react ये line आपको लिखनी है उसके बाद में आपको variable declare करना है तो यहां पर देखें मैंने count डाम का variable declare किया और ये add value यहाँ पर किया भी होता क्या है कि ये वाला जो function है ना देखो यहाँ पर क्या होता है कि ये एक variable है और ये इसका setter बन जाता है ठीक है और यहाँ पर आप जो भी इसकी data type है वो pass कर सकते जिसे अभी number है तो मैंने 0 से in slice किया तो ये value 0 pass हुई है ठीक है अब अगर मान चाहता हूँ कि इसको मैं 5 से in slice कर दूँ ठीक है तो मैं यहाँ पर जिसे 5 कर देता हूँ मैंने 5 किया और यहाँ पर application में गया मैं और इसको मैंने वापस से refresh किया तो देखे 5 value आ गई यहाँ पर अब यह 5 से आगे वढ़ने लगेगा तो यह आपको function को एक बार है declare कर देना किया है यहाँ पर 8 value और count में जाके count plus 1 तो देखे count plus 1 करेंगे हम तो count वे कितनी value जाएगी 6 और यह 6 दोनों जगा प्रिंट होगा तो इसका फायदा क्या होगा है इसका फायदा यहाँ पर यह होगा कि आपको document मतलब java script से आपको component update नहीं करना पढ़ रहा है आपने एक सारी values को क्या कर दिया यहाँ पर update कर दिया तो यह जो हूख है उसकी requirement यह थी कि हूख ने आपका काम कितना easy कर दिया अब आपको service function को call करना है एक बार declare करने के बाद और आपका counter variable accessible है आप जहां भी counter variable को use करोगे इस तरीके से बहाँ पर आपको count की value मिल जाएगी तो यह था हमारा use state hook का example आगे हम और भी example करेंगे जिसमें use state को हम लोग यहाँ पर use करेंगे